नमस्कार दर्शकों आप देख रहे हैं हमारा डिजिटल प्रेट्पॉम और इस वक्त हम है सैनिक कलोनी के शिव मंदिर में और अक्सर आपने शिव मंदिर में यहाँ पर दर्शन किया हूंगे लेकिन यहाँ पर हाल ही में एक विवाद चल रहा है जन्व मस्टमी से पहले ही और जो कोशा ध्यक्ष हैं अंजो चौदरी जी उनके उपर एक सोशल मीडिया चैनल पर अरोप लगाए गए हैं और यह तमाम कमेटी की सद्रस्य अंजो चोदरी के साथ बैठे हैं और कल पूरा एक विवाध सोशल मीडिया के चैनल के माध्यम से सामने आया था और इनसे ज एक सोशल मेडिया के दो तिन चैनल पर आपके ओपर आरोप लगाए जा रहे हैं कि 17 लाग रुपे या उसके लावा जो कहीं आरोप हैं कमेटी की जो मेटिंग है उसके बारे में तो क्या कहना चाहिए पहली बार तो नहीं जो कमेटी बनी है उसके बारे में मुझे कुछ भी पता नहीं है ना मेरे संग्यान में है कि कोई नई कमेटी बनी है ना ही कल की मीटिंग के लिए मेरे पास कोई मैसीज आया है ना सोसाइटी की तरफ से ना कोई सरकारी अधिकारी की तरफ से कि भी कल मीटिंग है आपने आना है दूसरी जो आरोप लगे हैं कि वह इन्होंने गुटाला किया है वो किया है 18,00,000 का कोई सॉसाइटी में एकाउंट है सॉसाइटी में टांसपर हुए ते पैसे उसका जबाब सॉसाइटी के प्रेसिडेंट और हम सब मिल गए देंगे जो महिला सामने आई थी वीडियो में उनका पक्ष तो सब लोगों ने सुना है जो जो एक एक उन्होंने बड़े लंबे अरोप घंभीर आरोप आपके ओपर लगाए हैं उन और उपर क्या कहते हैं जो महिला है वो फो 9-10 सब्सक्रास्पैक्रांजाने प्लिसमें जाए और ये तो आते और गवे लाइश पार ले जाए जौरा समें पलीज़ां ऐसा वी कर पा रहे है हिसाब नहीं दे रहे हैं सब 2018 में मुझे मिला था अठारे के 2020 का मैंने और इट कर आया हुआ है उसके बाद करोना है उसके बाद का एसाब यह सब उसके बाद का हिसाब के अगर वह चीज आएगी तो सबसे बड़ा लग रहा है हिसाब किताब देने का जो मंदिर का मेंबर पहला या जो नई बनी है उसे तो मैं नहीं मानती क्योंकि मेरी संग्यान में है कोई नहीं कि मैटी बनी है कोई भी मेर से आकर अगर आज चाहता है आज ले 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 तो इन लोगों को दीखा ही नहीं कि कोई तोहार है या नहीं है मैं हर तरह से उनके लिए जबाब देने के लिए तयार हूँ एक एक चीज में क्यों हैं ऐसा विरोध क्यूं हो रहा है को दुकर मंदीर होता है एक गलां झेल के बड़ाई है मंदीर को रहा है मनें में अवपर जग2018 मंदिर बोला है कि कमरे तोड़े हैं उस जमीन को मैंने मंदिर से जोड़ा है जो कल कमेटी बैठी हुई थी या या जो भी वहाँ वह आई होई थे वह प्रॉपर्टी डीलर भी थे उसमें एक भाई है उसमें कह रहे हैं कि अंजू चौधरी क्यों नहीं आई है इसका मतलब हम क्या सोचें मैं उ को कोई भी जानकारी नहीं ती कि कल आम meeting होनी है यह एक समझी संगाई साजी सहा हाँ कि चो ग्लाब की जा रही है मैं यह कहना नहीं चाहती कि कुछ को मेंने कि इसी भी रही हैं कि जिनके ओपर ये दिल्जाम लगे थे कि भusto act है जब ça सुम बीदाल मैं देंने चाहती उपर आगर जिस सावसे पहली कमेटी नहीं साथ दिया ना उसी हिसाब से मैं कमेटी हर तरह से तेने के लिए तयार पाई टीवी स्क्रीन भी दे दूँगी बॉइफाइल भी दे दूँगी ऑई ऑ्डीट भी दे दूँगी ऑंजो मुझे जिस तरह से आपके ओपर आरोप लगाए जा रहे हैं और आपने कहा कि साफ साफ बताए कि आपको कोई ग्रूप या उसके थूप इस नई मीटिंग के बारे में कमेटी के बारे में बताए गया मंदिर को हमेंसा राजनीती से दूर रखना चाहिए कल की जो वीडियो वह हुई है उसमें साफ साफ दिख रहा है कि एलेक को तो आपको समस्झती नहीं हैं वह कुछ भी कह सकती है उनके उपर भी कुछ समय पहले पताए जारे हैं कुछ भी उनके वपर भी उनको ताकि मंदिर से जो हटाया गया था अपने पोनारों यह कि से भी चिघ़यो अब हमारी एक लिश्ट बनी है हमारे ईक से बाड़ से जोड़ी है जो आज से पत्चीस साल में जितने भी आए कोई नहीं कर पाया जो हमने करा है इसलिए यह मैंन मक्सद है कि इतने समय से जो है आप यहां पर अपने पत्पे बने हुए संद 2008 पर मुझे मिला था पांसाल अठारे को सब्सक्राइब नहीं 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 रही है सेवादार ही रहे हमारे हैं पर कोशाद्ध्ष के लिए मैंने सारी चीजें उनके फूर बाउचर कटते हैं उनके तूर सेलरी होती है इनको थी मैंने बताया ना कि हम एक एक चीज का हिसाब देने के लिए तैयार है एक एक सिक्के का लेकिन 2018 से पहले जो थे कमेटी में मरती वह भी अपना हिसाब देंगे हैं लगा रहे हैं इस विडियो में देख पा रहे हैं जो जो कमेटी में आना चाहते हैं या जो राजनीती करना चाहते हैं यह वह भूख नाजो चौधरी आगया पर इन बातों से कोई फरक नहींड पड़ता सेवा करोंगे बिल्कुल सेवा करूगी बिल्कुल सेवा करती रहोग लगा रहे हैं आपका नाम आप जैसे बता रहे हैं कि नाम खराब S Till आप लेंगे बिल्कुल उस लेडी पर मेरा लीगल एक्षन के लिए मैंने वकील से बात कर लिया जो वह दिखा रही है उनके पास पहुंच जाएगा और जिनोंने कल मेरा जो यह यहां पर पत्रकार आए थे उनसे भी मेरी बात हुई थी कि आप आ जाईए उन्होंने मुझे सुब के साबने के लिए कि आपने उपर लगे हुए आरोपों पर भी उन्होंने सफाई दिया ऐसारे नंबर से और अब देखिए और लेडी ना कि कमरे का कि अबिकमरे तोडे हैं वो पंडेगा यह सेवदार बैठे उनका जवाब यह दे देगे चलिए जो कमरे तोड़ने की बा इनसे बातचीत करेंगे सर क्या नाम है अपका जो कमरा तोड़ने की बाद कही जा रही हैं जो चोदरी जी पर अरोप लगाए जा रहे हैं वह कितना सही हैं कितने गलत हैं आपके जुबन यह सब गलत है क्योंकि यह 15-25 साल से यह कमरे बने हुए थे पुराने हुए सब जट र दो मैंने क्लिए पुरुबने फिर 100-30 मेने की लिए ढ़या है जो पर टेछा उसकेपर हीचे निये वाध्य कर देंगे। तो तो कमरे तैर हो चुके अब आपको सोविधा दी ही है इतना हमारे साथ सवयो करते हैं हर अपने बच्चों को दरहा हैं इन्नों ने कर रखा है इतना हर पाह। पर जो यह आरोप लगा रहे हैं बैसों को लेकर कमरे को तोड़ने यह अपना उपना गुशा निगालने के लिए इनकों पर आरोप लगाया है यह सब गलत है तक जो है अंजो चोदरी के जो काम कर रही हैं सेवा दे रही हैं इस मंदिर में आप उससे संतुष्ट है बिल्कु उनका मंदिर में क्या रूल रहता है वो तो शेवागर ने आती है वो अपना करके जाना होता है क्या बता है उसका पैसों की बात बता रहे हैं सतरह अठारा लाथ रुपे या इस तरह की आरोप जो लगा रहे हैं उसको आप कितना हमें इसके बारे में जानगारी भी नहीं है मंगर यह सब बनाए भी बाते लग रहे हैं हिसाब किताब को लेकर बात रहे हैं और भी हैं कितने सालों से आप इस मंदिर में सेवा कर रहे हैं 2017-2018 से जो कल एंग्वीडियो सामने आया है वह एक पक्ष जनता ने सुना है अर्यदभाद वासियोंने सुना है सायनिक कलोणी वासियों यहां पर दिन रात रहते हैं सेवा करते हैं अंजो चोदरी जी पर पांच साल से सेवा दे रही है उनके कमेटी है टीम का सहयूग रहता है तब ही मंदिर आगे बढ़ता है तो आगे आप क्या समस्थे हैं कि जो जिस तरह के आरोप एक महीला के दोवारा या कल लगाए गए व नहीं है एक है साब किताब में गडबड की बात कही जा रही है क्योंकि उन्होंने था है आब यह तो जाने भी जाने के आपके नज derive कम्रा टोड़ने की簡़ तरीकानी नई कमेटटी की बात कर ईदी तार Pues बच्चे वाले करने में विबात क्यों अब यह तो ऊपर वो जिलता है नौ जलन है वजल कमारे क्या कर सकते तो बात वह यार यह राजनीती हो रही है मंदिर के अंदर भी बिल्कुल यह चाहते हैं कि जो यह अपने सेवा दे रही हैं वह आगे सेवा ना दे उनके जगा उनको नमसकाल जी जाना मस्टमी है तियोहार है यह सब होना चाहिए था लेकिन इसके अलावा यह विवात क्यों हो रहा आ चानक से विवाद करने वालों को पता ना क्यों हो रा क्यों निह रहा मैं चलन जलना करका मेरे हम मेरे उपर फराम नगाया गया कि मैं में और अंजू करने वाले को सब को काम बांटे हूं हैं जिस सब में अपना काम करते रहें जो जैइंट भाई यह वह क्योंकि आते हैं कभी कोई जूटी जाता है कुछ है तो वह उसी साथ से काम करते हैं ये कभी आगे सेवा करी बोड़ी दम भर रही है कि मैं इतने सालत सेवा करने हो इसको यह नहीं पता कि यह जिस में यहां से मंन्दिर को खुद मैंने नियर्मान करवाया है किस्षी भल्ला के साथ सिरों पे टूकर है रखवा के हमने यह मंन्दृ क करने वाले हम हम यह मंदिर का खऊपला करेंगे हैं । यह ब्लकुल बेचाइन किम appeal हैं ऍस करते हैं आज से नहीं हम 27 साल से मैं सेवा कर रहें इस मंदिर के लिए परशाद का हर चीज की सेवा करते हैं आज तक इसे ने कोई आरोप नहीं लगाया इस लेडिस ने किस मुद्दे से लगाया यह रोप तो यह वो जाने यह वो भोले ना चाहिए जाने कोई सबूत ऐसा चौदर लेकि आई है और आज अंजो चोदरी के ऊपर यह रोप लगा रही है तो यह बेव बुनियाद है देखिए आपने सुना और भी सदस्य है और भी जी क्या नाम है जी क्या कहना चाहेंगे आप भी कमेटी की सदस्य हैं आते हैं जब भी समय मिलता है शिबलिंग की से सवा जो भी सेवा हमें मिलती है है दिल खुश हो के हम सेवा करते हैं और पर जैसे अरवा लग रहे हैं के अंदर बैढ़ कर जो है स्टोर में काम करते हैं या उनको ऐसा लगता हुए के गल्ले की बांट करते हैं तो क्या वो सही है नहीं निगालता है वो सारे लोग बैठें सारे साथ ही होते हैं जब भी गल्ला खोला जाता है हमारे सेवादार के हमारे यह सारी बहन है हमारा एक बहुत अच्छी क्या काम रहता है आपका स्टोर में एक बार आप से जानना चाह लो लो को सिपथ को दिखाई दे नगे कोई सेवादार बन के आए तो दिखाई देना क्या कहना चाहेंगे उनसे कैमरी के माध्यान से यहां देखिए यह देखकर करो और तुम भी इस टोर की निग्रानि रख में क्या हो रहा दूर से कारे करवाई हैं जो हमारे पास पुरूप है हमने क्या है देखिए कुछ कारें को दिखा रहे हैं की बनवाई है उपर शिवलिंग पर मैंने चांदी का पत्रा भी चड़वाया सभी और उसके बाद कई देवियों पर सोने की नथे भी चड़ी है तो पहले वाले हम नहीं कह सक लेकिन इस कमेटी ने बहुत सेवा करें किसी से भी आप पूछ सकते हैं तो देखिए इनों ने साफ साब बताये कि किस तरह से सेवा रहती है और अंजू चौदरी जी के साथ मिलकर करते हैं एक बार आपका नाम जानना चाहेंगे जिस तरह से आरोप लग रहे हैं इन सब्सक्राइब करते हैं उनको मन में कुछ होता तो सामने आके बात करती हो अच्छे बात करती है अगर तुम्हारे मन में थोड़ा बती होता है कि नई कमेटी की नई कमेटी की बारे में क्या कहना चाहेंगे आपको कुछ आपको बजाना मतलब नहीं है जबकि अंजू मंदर का हम कहते हैं हम यह सही बात है पर थोड़ा बहुत है कि एक दो दिन पहल धने करना तो सब तुम पहुंचो अगर वह चीज प्यार से होता तो तो इस पले बात ही नहीं ठरी नहीं घाले की नहीं फ्रीवपनों कमेटी जाए तो उन्जु का नाम भी डाला हुआ इनका भी नाम भी डाला हुआ है और फिर अगेस्ट में भी बहुत जा रहे हैं जो बात है उनको सब के सामने और बीच में आकर करनी चाहिए कि केवल किसी कैमरे के सामने आगर उनको अभी भी वक्त है सामने आजाए त्योहर का वक्त है जाना चाहिए कमेटी गठन का था तो कमेटी गठन पर यह बात होती ना तो यह बात क्यों उठाए गई इसको क्यों इतनी वह दी जारी इसकी क्या वेल्यू है इसका क्या प्रूफ तो जो बात जिस मतलब के लिए कमेटी बिठाई गी ती जो वालों को बुलाया गया था तो पहले वाले मेंबर्स को क्यों नहीं इंफॉर्म किया पहली गल्लाइजाता था उनको एड भी कर रहे हो उनको इनफॉर्म भी नहीं कर रहे हैं तो इसमें क्या सोचोगे आप इसके कि आप अंदर अपनी मर्जी से जो मर्जी करोगे ऐसे तो नहीं होता नैंगे क्या सोचा है इसाostանा है आप सब Прав मने होता है एक बार को तो आगे कैसे कामते कम शेवा जारी रखने के की वी हो सारे समझदार है है पड़े लिखे लोग हैं इतनी समझ तो होती कि तो हार के बाद ये मुद्दा उठाया जाता देखो मन विचलित हो जाता है कितना भी आप मन से करो कि वो मन में तली तो आप अपसेट हो गए न तो सोच समझ के बादे बाकी बोलने का क्या है बोलने वाले तो जो काम करता है उसके उपर रहे हैं मैं भी यहां काफी टाइम से रह रहे हैं लेकिन मैंने तो development होते देखी है मंदिर की जब भी हम आते हैं मंदिर का जो भी प्रोग्राम होता है बड़े organized way में होता है बड़े system से लोग आते हैं NCR से बाहर से इतना rush होता है इतना rush संभाले नहीं संभलता और उसके ब पड़ी बात है कि इतनी पबली के बाद कभी कोई हाथसा नहीं हुआ हमारे यहां इतने security guard यहां खड़े होते हैं अंदर ladies जान सब जबादार कड़े होते हैं अंदर भी कोई धका मुकी छीना जपती कोई चोरी चकारी कभी कुछ नी सुना हमने यह एक अलग dispute उठा दिया है तो आप में से कोई बात करना चाहेगा तो अपने तरफ से जो बताना चाहेंगे क्या नाम है मैं भी को तीन साल से जुड़ी हुए ज्यादा लंबा समय नहीं हुआ है सेवाधार मैं भी सेवाधार हूं हमने इतना भी देखा है बहुत सारी improvement होते हुए देखी है एलिगेशन लगाते हुए अभी तक हमने किसी को देखा जे फर्स लेडी है सब यह कहते हैं कि बहुत अच्छी और हमने कुद देखा है बहुत जदा इंटूब्मेंट हुए है शीडिंग पे चांदी के वो मुकट वगहरा मूर्तियों पे और बहुत सारा जो प्रोग्राम मिलता है में किसी क्रवाइए में लॉगाते में अच्छी करती कुद करती हैं और जो भी प्रोग्राम मुझे मुझे बलाया जाता है यह नहीं版ें के बहुत मिलता यहां से मंदिर से मैंने तो आज तक देखा नहीं अभी ऐसा कुछ गलत होते मंदिर में बढ़ चड़के काम होता है बढ़ चड़के सब कुछ सपोर्ट मिलता है और वह ऐसे नहीं है कि वह परदान है तो परदान की गिरी जाड़ी वह इस सेवादार की तरह काम करती है हमें तो कोई कमी निजराई अब त्योहार तो है इसको मनाना तो है अभी इसमें कैसे लगेंगे अगर आप इस जन्मास्टी में के बात करते थोड़ा सा तो साथ खुछ हो के खुछ दिल से यह प्रोग्राम करते बगवान का काम है एक हमारा अपना नहीं है का यह बगवान का का मैं जन्मास्टी में उसका प्रोग्राम होने के बाद यह कल जो प्रोग्राम इन्होंने किया है दूसरे दिन करते तो ज्यादा अच्छा था खुछी खुछी लोग सारे प्रोग्राम करते जो आज करेंगे लेकिन वह उतना जोश नहीं है वह इतना बड़ा एलिगेशन ही के वह हर चीज है वह क्यों सब्सक्राइब करते हैं संव構र यह स्थ लेकर चलती हैं सेवा बाटती है जो भी कैश आता है उसको किस तरीडेंगे से लगा ना है सबसे मैने सबसे पूछ कर नहीं सबसे पूछ कर दिया जैसे की सभी ने बताया कि शिब जी जी पर चांदी पैसा यूज हुआ है जिससे की बिजली की बचत भी हो रही है पहले गर्मी में आते थे चल रहा है जैसे मर्जी चल रहा है अब जगए जगए लाइटों का अरेजमेंट फंक्शन होता है तो पंको का पूल रोक अरेजमेंट सफाई अंदर लेडिस गाड अलग होती है पुल होती है तो चोरी चकारी सुविधाओं का धिहान रखना सारा कर रही है जो अगर कुछ प्रूफ है उनके पास तो वह दिखाए उसके बारे में सोचा जरूर जाएगा अधर्वाइच सब बेकार है सब बेबुनियादी है वह जो कर रही है हमने तो देखा है तरे टाइम से क अधर काम हो रहा है और हम खुश हैं उनके साथ काम करके बहुत बहुत बढ़िया बात कहीं है जी अने मैं पुजा कोशेग तो मैं भी साने कालोनी में राती हूं काफी टाइम से हमारी तीन लेडिस के हमारी टीम है कि तन की यह सुचि रावर और यहां यह आशा नागर और करते हैं जो भी है जैसे भी है बहुत अच्छा चल रहा था लेकिन अभी थोड़ा सा अगर हम बेट कर लेते हैं जिसको लेकर कि यह जो में अगर जो कोई दिमाग किया है जो भी किया है मैं अगर यह लाइव भी जाता है तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है इस चीज से मैं भी अगर मेरे फेस चू फेस आती है तो मैं यह पूछ भी सकती हूं कि ढाई महीने पहले का अगर यह मुद्दा था भी तो यह उसी पीरिट में हम सब को बलाते है कि पर्टी को अंजू पे साथ नहीं है अगर किसीं भी बात को मना नहीं करेंगी अगर आपको किसी ने धमकी बहरा कोई मैसे भेजा है तो आप हमारी नॉलिज में डालो जनता है उसी वक्त एक्षन लिया जाएगा और हम अंजु को आते इस बात का बोलते कि अंजु यह क्या है जो दिखाया जा रहा है लेकिन इस फेस्टिवल टाइम पे यह हर कज्जो करी गई यह गलत है this is not fair I'm not agree this यह भी जो है एगरी है और और भी कुछ लोग है जो बात करेंगे क्या नामे जी कहना चाहेंगे मैं यह कहना चाहूंगी कि जब भी हम दान पातर खोलते हैं तो हम सब मिलकर खोलते हैं सिरफ दो लोग नहीं होते ठीक है दर्वाजे भी खुले होते है उसमें सेवादार भी होते हैं और पूरी ट्रांस्पेरेंसी एक एक चीज की है यह नहीं है कि हमें हर चीज हमारे पास रिटन है प्रूफ है हमारे पास एक्सपेंसी का है कि क्या एक्सपेंसी हो रहे हैं और किस चाइब से खर्च करना है वो सब हमें पता है सेवादानों के जितनी भी सेलरी है वो इसी मंदिर के पैसों से दी जाती है हर टाइम से टाइम सब काम होते हैं सब सब कुछ बिल्कुल क्लियर है हमें कोई वह नहीं है दाउट नहीं है और पिलर की तरह हमारे साथ घड़ी हैं तब ही उनके साथ दे रहे हैं क्योंकि वह सच्छी है अगर वह सच्छी नहीं होती तो मैं अरशना हम वी इसकी मेंबर हूँ यहां पर तो हम दान पातर जब खोलते हैं, तो हमारे दर्वाजे भी खुले होते हैं और सारे मिल के खोलते हैं, दानपातर, सब पैसे का हिसाब लिखा जाता है, एक डाइरी मेंटेन की गई है, रेजिस्टर, जिसमें जो गुलक खोली गई है, कितने बच गए पैसे, वो सब उस रेजिस्टर में मेंटेन होता है, और कैमरे लगे हुए हैं इसके अंदर, सब कुछ साफ है, सब के सामने है, जैसे कि कल महिला ने आरोप लगाए, उनके साथ बहुत जादा लोग नहीं दिखाई दिये थे, लेकिन आज फिर भी आप उनके सपोर् दो शब्द आपसे भी सुनना चाहेंगे, ताकि जो अगर वीडियो देखें तो उनको यह भी पता चल जाएगे, कितने जो लोग हैं समर्थन में भी हैं, और आपको इसे बहुत अच्छे करिके से मैंटेन कर रही हैं, हर चीज हम यह नहीं कह सकते हैं, हाँ, एलिगेशन त तो वो कह रही है, मैं फ्रूव करने के लेते हैं, तो हमारे को उससे कोई दिकत नहीं हो, सारा हिसाब दे देंगी, सब कुछ कर देंगी, और आज दिन तक अंदर कभी भी स्टोर में कैमरे नहीं लगे थे, मतलब क्या होता था अंदर स्टोर में किसी को नहीं पता, आज 20 कै पैसा गिनते हैं, तो उसके अंदर पता होता है कि ये पैसा इसने उठा लिया, की रख दिया, कि गिनके रखा, कैसे रखा, वो सब कुछ दिखता है उसमें, आज दिन तक अभी ऐसा नहीं था, पहले उनसे पहले, तो एक बार अंजु चोदरी जी के पास, अंजु जी, एक यहां पर ही सारी सेवा होती है, सारे काम होते हैं, व्यवस्था बनाई जाती है, यहां पर दान पात्र खोले जाते हैं, कल किसी नहीं यह भी कुश्चन उठाया था, कि हमने सुना है, कैमरे भी सामने लगे हम दिखाएंगे, थोड़ी सी रोशनी है, तो आपको बता दें कि यह बिलकुल जहां से रोशनी आ रही है, इसके ओपर ही यह कैमरा लगा हुआ है, और अंजो जी क्या कहना चाहिए? जो महिला अरोप लगा रही है, वो लोग आपके साथ आकर काम करें, आपके सारे शर्ट दूर करें, क्या कहना चाहिए? सब्सक्राइब लूज को है लाजनिति Oceanug lider जो भी आए वो सेवा करें हम सेवा सेवादार सेवा करते हम जनमिश्य forgot क्रवस्तार नियुक्ति वह्तुति कर दान नहीं किया करें कि कशया हर इस के मेंबर से एक चीज कुछ के यह करना यह करना के पूरी कमैटी जब तब भी हैं कमेटी दोन सब्सक्राइब मिलता है जन्मिष्टमी का प्रोग्राम इन प्रोग्राम बड़े सब्सक्राइब सब्सक्राइब है यह एक चीज का हिसाब दिया जो के बड़ी ही निश्पक्षता से अन्होंने अपने अपना पक्ष रखा है जो कल एक वीडियो चला था अंजो चौदरी जी के खिलाब और उनको इसमें कोशा धर्ष बताया गया था लेकिन सेवादार है वो भी सेवा ही बता रही है और यह सान पुजारी हम है हम 2017 में हाँ इस मंदिश को इससे बड़े महराजी हम रहे थे जो तीन महीने पहले एक्सपार हो गया है हमने यह चीज़ देखा कि अपने कारेकाल से पुर्व क्या इस्तिती थी मैंने तो नहीं जानता लेकिन हम जब यहाँ आए तो एक नई कमीटी आई अब तक तो मैंने देखा कि बहुत सारे काम हुए हैं और हर तरह से हमें इस कमीटी से कोई भी दिकत नहीं है करोना काल भी रहा हो तो हमें आर्थिक मदद बहुत मिला है और हर तरह से हम लोगों का ध्यान रखी जाती है इस कमीटी यह ऐसा तो नहीं किसे धबाव में आप कि यह बात कह रहे हो जैसा कही क vacuumology आरौक लगाए गये थे तो उस वक्त अप कहां थे या आपको बताया गया था या नहीं बताया गया था कल जो नहुनमे वीडियो चल था अस दोरान आप से किसीने बात करनी कोशिश करी कल मीटीं रहा हम लग तो क्योंकि मंदर के सेवाही तो चला होगा लेकिन इस बात को मैंने नहीं ध्यान दिया कि किस बात का हो रहा है तो यहां जो आपने देखा है जो सेवाएं करते हैं सभी महिलाएं कितनी पारदर्श्रीता रहती है देखिए अब हमें कहने का कोई मतलब ही नहीं है कि अब रही बात की और कारे कैसे होता है मैंनेजमेंट जानती है लेकिन हमें जो भी सिवा मिला है और हमारी जो कमिटी हम निर्देश देती है कि आराम से समय दिया करो या जो भी है हम लोग देते हैं और यह जरूर देखा है कि पांच साल में अभी से अधिक का मौह होगा पांच साल पहले दस साल पहले मैं नहीं कह सकता लेकिन बहुत सारे काम हुए क्या हुए कि ऊपर मेंटेनेंस नीचे जो पत्थर तूटे हुए थे उन सब का हुआ तब तो करोना काल आ गया सबसे बड़ी बात है कि करोना काल में हम लोगों के लिए कमीटी ही रही क्योंकि अब हम तो यह तो हम अर्थे गाहों से 1000 किलो मीटर दूर पर हैं हम लोगों को यहां जो इस्टोर में रहा आटा इत्यादी रखे हुए थे सब सेवादारों को बित्रण किया गया और आर्थिक रुप से अरे और ने जगहों पर तो पंडितों को और सेवादारों को भगाया गया हमें तो भगया भी नहीं गया हमें सेलरी मिली ये मंदीर शेमीजर तो यहां पूजा पहल नहीं पहते कर पाते मिकन कमीटी में पूरए साथ दिया आजी शाथ देती इन वातों के प्लिए कि आपको को कम मैं के बहुत भी धन् क्या क्याना चाहेंगे सबसे पहले आपका परीचे नाम और मेरे नाम निरिक्षंट पती दुवेदी है पहले मेरे पिता जी यहां पे सिवा देते थे पहले उन उतवित खराब रहने लगी उस समय भी मैं सिवा देता था लेकिन अचानक मृत्ति होने के कारण फिर उनकी जग हमें आपे आने लगे तब भी हमारे साथ मैडम ने बहुत अच्छे से विवार किया और अच्छे से आधर करते हुए मेरे साथ रही है और जो कल सयोग रहता है पूरा हर चीज से घर के एक एक बंदे को मेरे मम्मी को मेरा बेटा हुआ है उसके बारे में हालचा लेना किसी भी तरीके से हमारे घर को भी जानती है और हमें भी जानती है लेकिन आपके भी पूरी सेवा करते हैं बिल्कुल और धन्यवाद हमसे बात करने के लिए तो आपने सुना किस तरह से जो है जो सैनिक कलोनी सेक्टर 49 जो शिव मंदिर है उसका जो विवाद नहां पर बना है बात तो वही है अब आप अपने तरफ से क्या कहना चाहेंगे जो अंजो चोदरी जी पर या आपके कमेटी के ओपर आरोप लग रहे हैं तो यह कहना है कि अभी तो उन्हीं के दोरह बनाई हुई थी अब इसमें ऐसा क्या फॉल्ट हो गया जो कि चार महीने के लिए उन् है तो मैं मालू है यहां यह सब भोटाली हो रही है अपने आप सब लगाने से क्या कुछ भी किसी की उपर लगा दे आपके उपर कोई कुछ लगा जाब मालनेंगे क्या प्रूप दीजिए ना जो भी यह पूछना चाहती तो बता दीजिए बहुत-बहुत-धन्यवाद द सब्सक्या है और जानना चाहेंगे एक बार सब हैनन्द की अनंड भाई यह कर दो कि तो हम भी आपसे ये अपील करना चाहेंगे कल जनम आश्कमी है और ये देखिए बहुत सुन्दर तस्वीर भी ये दिखा रहे है तो देखिए तो देखिए बड़े सुन्दर देखिए बड़ा ही उत्साया चाहे बेशक एक आरोपों के बीच में थोड़े सी निराशा थी लेकिन इसके बावजूद जो है यहां की तमाम सेवादार जो है महिला सेवादार है सबी इसमें क्या कहना चाहती है हमारे मंदर के पंड़जी और जितनी भी मेरी हमारी कमेटी समय तियर यह जिनको अगर इन समय कोई कमी लगती है यह करती है अगर वह वह करती है तो जो यह सब कहने के लिए तयार है मैं वह करने के लिए तयार है देखें जे बहुत बड़ी बात है दिए तो हम भी यह कहेंगे अपील करेंगे जो भी रोप लगा रहे हैं आप tablet कहने वह एले तयार मनाइए उसके बाद जैसे वह आप आना चाहें इसाप लेना चाहएं आप हिसाब लीजिए आप हमसे संपर करना चाहते हैं तो हमें भी comment कर सकते हैं और आप देखिए किस तरह से यहां पर एक बार फिर से कहना चाहेंगी क्या है हम यह कहना चाहते हैं कि अगर मंदर की committee कोई भी बनती है कोई भी अंजु बने ना बने हमारको कोई दिक्कत निया हम कहते हैं आज टा दो लेकिन जो भी बनेगा हमारे सब के voting से बनेगा ऐसे नहीं बनेगा अपने आप आप लोग आओ और committee बना के चले जो ऐसा नहीं चलेग पूरी पूरी क्लोनी क्या बलते voting करेगी उसके बाद ही आप committee बनेगी ऐसे committee नहीं बनेगी बेशक आज के आज हटा दो आप लोग हमारे को कोई दिक्कत निया है लेकिन voting होगी आप तभी committee बनेगी ऐसे कोई भी जो जिसका मन करता है वह अपने बंदे लेकर आ जाते कमेट बनेगी ऐसे committee कबसे बनती है मंदिर हमेशा जनता से चलता और जनता से नहीं पूछा जाता अब वोटिंग के तुरू ही होगा जो भी कुछ होगा committee ऐसे नहीं बनने देंगे हम लोग बहुत बहुत धन्यवाद आपने इस वीडियो को देखा और आपकी क्या राय है आप comment box में भी बता सकते हैं नमस्कार